Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 25। A lady shopkeeper allows her customers 10% discount on the marked price, ठीक है, of the goods and still gets a profit of 25%। तो एक लेडी शॉपकीपर हैं, वो क्या कर रही हैं कि 10% डिस्काउंट देने के बाद भी मार्क्ड प्राइस पर फ़ायदा उनको मिल रहा है 25% का। What is the cost price of a fan? Fan का कॉस्ट प्राइस क्या होगा फॉर हर, uh, उनके लिए मार्क्ड एट रुपीज 1250। मतलब कि मार्क्ड प्राइस उस फैन uh, का जो है वो की है कितने में, 1250। तो मतलब यहाँ पर देखिए, इसको हम सॉल्व करेंगे थोड़ा सा अलग तरीके से, हम लिख करके सॉल्व नहीं करेंगे बल्कि शॉर्टकट तरीके से सॉल्व करेंगे, ठीक है। 1 से लेकर के 24 क्वेश्चंस को हमने सॉल्व किया है बहुत लेंथी वे में और समझाते हुए अच्छे से। यहाँ भी समझाएंगे लेकिन आपको शॉर्टकट तरीके से बताएंगे, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे कि सीपी लिख लेते हैं और उसके बाद लिख लेते हैं एमपी और उसके बाद लिख लेते हैं एसपी, ठीक है। अब इन तीनों में से कोई एक दिया है, क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, मतलब मार्क्ड प्राइस दिया हुआ है, मार्क्ड एट रुपीज़ 1250। तो यहाँ लिख देंगे 1250 रुपीज़, ये आपका दिया हुआ है मार्क्ड प्राइस। अब जो जो दिया हुआ है वो सब यहीं पर डिपिक्ट कर लेते हैं। तो देखिए क्या दिया है, 10% डिस्काउंट दिया हुआ है। तो डिस्काउंट जब भी होता है वो मार्क्ड प्राइस पर निकलता है और इस पर मार्क्ड प्राइस में से डिस्काउंट को माइनस करने के बाद हमें सेलिंग प्राइस मिल जाता है, मतलब कि 10% डिस्काउंट यहाँ पर है, ठीक है। अब इसके बाद उसके बाद अब Profit परसेंट है, स्टिल गेट्स Profit परसेंट ऑफ 25%। अब देखिए यहाँ पे दे दिया है Profit परसेंट दिया हुआ कितना, 25%। जब Profit की बात होगी तो हमेशा इसके इसके बीच की होगी, मतलब सीपी और एसपी के बीच में ही Profit परसेंट या Loss परसेंट हम कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर दे दिया है Profit percent equal to 25%, ठीक है। हमने सब कुछ यहाँ पर दिखा दिया। हमें निकालना क्या है, what is the cost price, हमें निकालना है सीपी। सीपी कितना होगा, तो सीपी निकालना है तो यहाँ पर एमपी पहले पता है ना 1250, तो ये डिस्काउंट परसेंट का यूज करके हम एसपी निकाल सकते हैं पहले। तो पहले हम एसपी निकालेंगे, उसके बाद एसपी निकालने के बाद हम सीपी निकालेंगे। तो हम एसपी निकालने के लिए क्या करते हैं, हमें पता है कि एसपी, एमपी और डिस्काउंट परसेंट में एक रिलेशन होता है, फॉर्मूला होता है, वो होता है एसपी बराबर MP multiplied by 100 minus discount percent upon 100। तो सॉल्व करने में हमारा एसपी निकलेगा। तो एमपी कितना है यहाँ पर, यह ये रहा 1250 मल्टीप्लाइड बाई ये हो जाएगा 100 माइनस डिस्काउंट परसेंट आपका 10% है, ठीक है, मतलब नाइन्टी हो जाएगा ये, मतलब one two five zero into ये हो जाएगा नाइन्टी अपान हंड्रेड। हम यहाँ पर कटा लेते हैं तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव फोर जा ट्वेंटी फाइव, अच्छा ये जीरो जीरो कैंसिल कट करते हैं, जीरो कैंसिल हो गया, यहाँ जीरो ये कैंसिल हो गया, ठीक है। नाइन बचा, नाइन से मल्टीप्लाई कर लीजिए, नाइन फाइव जा। आप यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे ना तो फालतू के मल्टीप्लाई मत करिए, इतना रहने दीजिए, one twenty five into nine. अभी देखिए इसका यूज करेंगे हम लोग तो सिंपल हो जाएगा। अब हमें निकालना क्या है, सीपी निकालना है, Profit परसेंट दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो हम जानते हैं कि सीपी बराबर होता है S P multiplied by hundred upon hundred plus gain percent, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा एसपी कितना है, एसपी आपका यहाँ पर इतना है, लिख दीजिए one hundred twenty five into nine into hundred upon, यहाँ पे करना है आपको hundred upon hundred plus gain, hundred plus gain कितना है यहाँ पर, Profit है ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो ये हो जाएगा one hundred twenty five multiplied by nine into ये हो जाएगा हंड्रेड अपान, ये ऐड कर लीजिए तो वन हंड्रेड फाइव मिल जाएगा यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पर ये डायरेक्टली यहाँ से ये कट गया, यदि हम मल्टीप्लाई किए होते तो कट यहाँ पे कैंसिल आउट करने में बहुत टाइम लगता है, है कि नहीं। यहाँ पर कट गया पहले ही, तो यहाँ नाइन इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा, यहाँ से नाइन हंड्रेड आ जाएगा रुपीज़, सिंपल है। तो हमारा सीपी जो निकालना था तो सीपी आ गया यहाँ पे नाइन हंड्रेड, तो दैट इज योर आंसर. यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे वीडियोज आपको हमेशा मिलते रहेंगे क्लास ट्वेल्थ तक। आप यदि पढ़ रहे हैं इसमें क्लास एट्थ में, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है क्लास एट्थ का है R D Sharma का, यदि आप क्लास एट्थ में हैं तो समझ जाइए कि मैं आपके साथ रहूंगा क्लास ट्वेल्थ तक डेफिनेटली, ओके। तो यदि आप ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके होंगे तो थैंक यू सो मच, और यदि आप नहीं भी किए होंगे तब भी thank you so much, bye.